दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं PhonePay Application के बारे में कि कैसे आप PhonePay पर अपना अकाउंट बना सकते हैं और आपको कैसे PhonePay Application का यूज करना है क्योंकि दोस्तों ये PhonePay Application बहुत ही कमाल की एप है जिसके तुरू आप किसी को भी पैसा ट्रांसपर कर सकते हो मोबाल रिचार्ज कर सकते हो और बिजली का दिल जमा कर सकते हो और नचाने आप कितनी सारी सर्विसिस का फाइदा एक Application से उठा सकते हो और कैसे इस पर अकाउंट बनाना है और यूज करना है वीडियो को अन तक जरूर देखीगा तब ही आप समझ पाएंगे हला दुस्तो मिराम नवीन है और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल हमसफर टेग तो चले दुस्तों चलते हैं डारक लिए पने फोन की स्कीन पर और आपको लाइप प्रूफ दिखाते हैं दुस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले एक काम करना है जब भी आप हमारी YouTube पर वीडियो देख रहे होंगे तो आपको यहाँ पर क्लिक करना साइड पर जैसे आप क्लिक करेंगे वीडियो की डिस्क्रिप्शन खुल के आ जाएगी और यहाँ पर इस तरह की से मैं आपको यहाँ पर आपको ऑफर के मताबित कैस बैक भी जाएगा जो कि फोन पर आप इसको पर उपन करना है और जैसे आप इसको पहली बार ऊपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटर्फिस नज़र आएगा अब दोस्तों आपको यहाँ पर सबसे पहले आपना मोबाल number type करना है और mobile number आपको वही यहाँ पर डालना होगा जो कि आपके bank खाते में link है ताकि यहाँ पर आप easily phone pay का use कर सकें उसके बाद तो आपको यहाँ पर नीचे proceed दिख रहा है आप आपको यहाँ पर proceed पर click करना होगा उसके बाद दुस्तों कुछ permission आपको यहाँ पर allow करनी पड़ेगी तो आप इसको allow करते जाएंगे और उसके बाद दुस्तों आपके number पर 1 OTP आएगा यानि की one time password और automatically यहाँ पर fill up हो जाएगा और यहाँ पर दिखीगा दुस्ताओं simple यहाँ पर इस तरह के से आपको दुबारा permission मांगेगा तो आप allow कर देंगे दुबारा से allow कर देंगे तो यहाँ पर आपको allow करते जाना है अब आप यहाँ पर दिखीगा हमारे mobile number से यहाँ पर phone pay application login हो चुका है उसके बाद दुस्तों आपके सामने इस तरह के से आएगा add bank account अगर आपके सामने यहाँ पर नहीं आता है add bank account का options तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आप देखेंगे my money लिखा हुआ नीचे तो आपको यहाँ पर my money पर क्लिक करना है और जैसे आप क्लिक करेंगे आप दुस्तों यहाँ पर देखेंगे payments वाला section है payments और उसके नीचे देखेंगा लिखा हुआ है bank account तो आपको यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा और जैसे आप क्लिक करेंगे सबसे पहरे दुस्तों आपको अपना bank खाता यहाँ पर add करना पड़ेगा तब ही आप phone पे आपका use कर बाएंगे तो यहाँ पर देखेगा add new bank account पर आपको क्लिक करना है जैसे दुस्तों आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देखेगा बहुत सारे यहाँ पर जो है bank के नाम जाएंगे अलग-अलग तो यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर जो भी आपका bank है आपको सबसे पहले यहाँ पर select कर लेना है अगर दुस्तों आपका bank यहाँ पर आपको easily नहीं मिलता है तो आप यहाँ पर नाम से भी सर्च कर सकते हैं और यहाँ पर दिखी का हमारे इस तरह किसे bank आ चुका है अब दूस्तों अगर आपका bank में account नहीं है और अब तक आपने खाता नहीं बनाया है या फिर आपके पास ATM कार्ड नहीं है अगर आपको वीडियो देखनी है तो आपको वीडियो की description में उसका link मिल जाएगा आप बाद में उस वीडियो को जरूर देखेगा अब दूस्तों यहाँ पर देखेगा हमारा आचुका है जो हमने bank अपना search किया था अब हम अपने bank को select कर लेते हैं और जैसे हम select करेंगे अब दूस्तों यहाँ पर देखेगा हमारे number पर verify हो रहा है अब bank इसको verify कर रहा है कि क्या आपका ही खाता है या नहीं है तो यहाँ पर देखेगा दूस्तों अभी हमारा bank खाता यहाँ पर search हो रहा है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा wait कर लेते हैं उसके बाद दूस्तों आपके सामने इस तरह के से options आएगा और यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर आपका नाम आजाएगा और आपका bank पर क्लिक करना होगा और अब आप यहाँ पर अपने हिसाब से अपना एक नया UPI ID बना सकते हैं और यहाँ पर देखेगा दूस्तों मैंने लिखा योगनी मोनिका और यहाँ पर दिखा रहा है available अगर available नहीं होगा तो आपको दूसरा यहाँ पर number डालना पड़ेगा या फि proceed to add पर क्लिक करना पड़ेगा जैसे आप proceed to add पर क्लिक करेंगे अब दूस्तों यहाँ पर दिखीगा आपका bank account number यहाँ पर add हो चुका है आप दूस्तों अगर आपने पहले से यहाँ पर UPI ID नहीं बनाया होगा तो आपके सामने इस तरीके से options आ सकता है आप से सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने ATM card के last के 6 number डालने होगे उसके बाद दूस्तों आपको यहाँ पर valid up to यानि की expiry month और year आपको डालना पड़ेगा और उसके बाद दूस्तों यहाँ पर आपको proceed पे क्लिक करना होगा जैसे दूस्तों आप यहाँ पर proceed करेंगे उसके बाद दूस्त यहाँ पर टाइप कर रहा हूं और यहाँ पर देखीगा इस तरह की से मने टाइप कर लिया है अब दूस्तों आपको यहाँ पर चार नंबर का यहाँ पर अपना UPI PIN बनाना होगा किसी बैंक में चार नंबर का मांगता है तो किसी बैंक में 6 नंबर का मांगेगा उसके बा दूसको मैं आपको बता दूं कि बहुत सरे लोग ऐसे हैं जिनका यहाँ पर ATM पिन भी मांग सकता है तो आप यहाँ पर फिल अप कर देंगे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यह एकदम सेफ एप्लिकेशन है आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है उसके बाद हम यहाँ पर बैलेंस भी चैक करनेंगे जैसे आप लिक करेंगे आप लूधाभ आपको पैसा बेजबाना में जाते हैं यहाँ पर दिक्ता होगा तो आपको यहाँ पर घिखता होगा तो आपको सिंपल क्या करना है अपने फोन पर application के ऊपर यहाँ पर आपको QR code का option दिपता है आपको इसको allow करना है जैसे आला करेंगे आपको यहाँ पर QR code को यहाँ पर इस तरीके से scan करना होगा जैसे आप scan करेंगे अब दोस्तों यहाँ पर दिखीगा आप आसानी से यहाँ पर payment कर सकते हैं मानके चलो मुझे यहाँ पर 50 रुपे का payment करना है मैंने यहाँ पर ओकी किया अगर आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो कुछ भी लिख सकते हैं चाहिए ताकि आपको असानी से यहाँ पर ध्यान रहे कि आपने payment क्यों करी थी और यहाँ पर देखीगा अब मैं यहाँ पर सेर्ड करता हूं सेर्ड करते ही देखीगा आपको यहाँ पर सेंपल अपना UPI PIN को एंटर करना है और दूस्तों इस UPI PIN को आप किसी को भी सियर मत करेगा यह आपका सीक्रेट है आपको इसको OK करना है यहाँ पर देखीगा आपका payment easily यहाँ पर ट्रांसपर हो चुका है इसके लावा दूस्तों और भी चीज़ कर सकते हैं जैसे मान के चलो अगर आपको यहाँ पर जो है किसी के नंबर पर पैसा भीजने मोबाइल नंबर पर तो आप यहाँ पर जो है टू कॉंटेक्ट पर क्लिक करेंगे जैसे आप क्लिक करते हैं अब दूस्तों आपको यहाँ पर प्लस पर क्लिक करन नहीं है तो आप डारक्टी नंबर पर पैसा भीजेंगे तो उनके बैंक खाते में यह पैसा डारक्टी जमा हो जाएगा तो चलिए हम यहाँ पर जो है उपर मैंने ओकी किया अब आप देख सकते हैं कि डारक्टी हमने मुबाइल नंबर पर पैसा भीजा और डारक्टी उनके अकाउंट नंबर पर यह पैसा डारक्टी जमा हो जाएगा और यहाँ पर दीखिए का पेमेंट जो है सक्सेफली ट्रांसपर हो चुका है इसके लागा दोस् बैनेफिसरी अकाउंट को ऐड़ करना पड़ेगा SIMPLE आपको यहाँ पर जिनको भी आप पैसा भीजना चाते है अुनका किस बेंक में खाता है आपको सबसे पहले यहां पर बैंक को सलेक्ट करना होगा सर्च कर सकते हैं चल natur यहां पर दुबारा से यहाँ पर टाइप करना है यहाँ पर IFAZ code की जरुत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमने already bank को सरे कर लिया है उसके बाद दुस्तों यहाँ पर आपको जो है उनका नाम डालना होगा जिनको आप पैसा भीज रहे हैं यहाँ पर आप उनका phone number डाल सकते हैं चाहे तो आप इसको छोड़ सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है और nickname को आप छोड़ सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है उसके बाद दुस्तों आपको यहाँ पर confirm करना होगा जैसे आप confirm पर click करते हैं उसके बाद दूस्तों इस तरीके से यहाँ बार options आएगा तो आप जितना भी पैसा भीजना चाहते हैं आपको यहाँ पर amount type करना होड़ेगा चलिए हम 150 रुपर type करते हैं उसके बाद दूस्तों आपको ok करना होगा और ok करते ही आप यहाँ पर send करेंगे जसी आप send करते हैं डारक्टे आपको यह दुबारा से अपना UPI पन यहाँ पर enter करना होगा और उसके बाद आपको ok करना होगा ok करते ही जितना पैसा आप भीजना चाहते हैं यहाँ पर easily आपका पैसा easily transfer हो जाएगा और यहाँ पर पैसा transfer हो चुका है इसके लावा दूस्तों आगर आपके पा और यह बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं और उसके लाव दूस्तों आप यहाँ पर दिखेंगे कि अगर आपको जो भी cash break मिलता है phone paper तो आपके wallet में आता है तो आप यहाँ पर wallet पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इस wallet को activate करना पड़ेगा आप चाहे यहाँ पर pen number डाल सकते हैं चाहे आप driving lessons का यूज़ कर सकते हैं चाहे आप voter ID card का यूज़ कर सकते हैं पासपोड का भी आप यूज़ कर सकते हैं तो आप जैसे मान के चलो मुझे pen card यहाँ पर enter करना है तो यहाँ पर pen card मैंने select किया उसके बाद दूस्तों आपको यहाँ पर pen number type करन है उसके बाद आपको यहाँ पर submit करना होगा जैसे दूस्तों आप submit करते हैं यहाँ पर दीखीगा अब हमारा जो है easily wallet activate हो चुका है और अब जितना भी balance आपको cashback मिलता है या add करते हैं आपको यहाँ पर दिख जाता है अब दूस्तों हमने यहाँ पर कुछ transaction करी थी तो य rewards पर अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर दीखीगा आपको scratch card इस तरह किसे दिख जाते हैं जिसमें आपको कुछ offer दिखते हैं और कुछ आपको यहाँ पर cashback भी दिख जाते हैं वो depend करता है कि आपको यहाँ पर क्या-क्या cashback मिलता है तो इस तरीके से आप यहाँ पर coupon भी पैसा भी कमा सकते हैं और यहाँ पर दीखीगा और भी चीज़ों का आप यहाँ पर जो है help ले सकते हैं बहुत सरी services आपको यहाँ पर मिल जाती है I hope दूस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको phone पे application का use करना है अगर आपको वीडियो helpful लगा हो वीडियो को like कर जरू से करना और अगर आपका कोई सवाल है question है तो आप comment कर देना या फिर आप डिरक्ति मुझे Facebook Instagram पर message कर सकते हैं जिसका link आपको video description में मिल जाएगा तो चलिए तुस्तों जल्द मिलते हैं कुछ interesting और नई वीडियो के साथ में तब तक आप लोग अपना ध्यान रखेगा so thank you